हेलो फ्रेंड्स, मैं कमलेश निगम इस वीडियो लेक्चर में आपका स्वागत करता हूं। इस वीडियो लेक्चर में हम W3 total cache plugin install करेंगे। W3 total cache plugin एक पावरफुल प्लगइन है जो वेबसाइट का परफॉर्मेंस इंक्रीज़ करने के लिए और साइट का यूज़र एक्सपीरियंस इम्प्रूव करने के लिए इंस्टॉल करते हैं। ये प्लगइन हमारी साइट का रिस्पॉन्स टाइम डिक्रीज़ करता है, लोड टाइम रिड्यूस करता है, हमारी WordPress साइट पे जो सी एस एस फाइल्स और जावास्क्रिप्ट है उस उनकी साइज़ और नंबर को डिक्रीज़ करता है और इस तरह से हमारी साइट का जो परफॉर्मेंस है उसको इंक्रीज़ करता है, हमारी साइट की स्पीड स्पीड इंक्रीज़ करता है। तो आइए डैशबोर्ड में हम ये प्लगइन इंस्टॉल करते हैं। यहाँ प्लगइन में ऐड न्यू पे आप क्लिक करें। यहाँ कीवर्ड में W3 total cache आप लिखें। ये फर्स्ट है, यही है बाय बोल्ड ग्रिड। तो यहाँ इंस्टॉल नाउ पे क्लिक कर दे। ये हमारी साइट का SEO search engine optimisation जो है उसको भी इम्प्रूव करता है। यहाँ एक्टिवेट है, उस पर क्लिक कर दे। ये जो प्लगइन है वो एक्टिवेट हो जाएगा। प्लगइन इंस्टॉल और एक्टिवेट हो गया है। और अब हम ये प्लगइन इंस्टॉल हो गया है तो देखिए यहाँ ऊपर यहाँ ये जो टैब है परफॉर्मेंस, वो ये प्लगइन का ही है। यहाँ नीचे लेफ्ट साइड में देखिए ये जो परफॉर्मेंस नाम का ये जो ऑप्शन है वो ये प्लगइन इंस्टॉल करने पर यहाँ आ जाता है परफॉर्मेंस। इंस्टॉल करने के बाद, प्लगइन को इंस्टॉल करने के बाद यहाँ परफॉर्मेंस पे क्लिक करें और यहाँ ये जो जनरल सेटिंग लिखा है तो यहाँ जनरल सेटिंग पे क्लिक करें। परफॉर्मेंस में जो जनरल सेटिंग है वहाँ क्लिक करें तो फर्स्ट टाइम कर रहे हैं, इसके लिए एक मैसेज आ रहा है, welcome to the W3 total cache setup guide. तो यहाँ देखिए by allowing us to collect data वगैरह, term and term of use और प्राइवेसी पॉलिसी जो है उसको हमको एक्सेप्ट करना है। तो यहाँ हम एक्सेप्ट पे क्लिक कर देते हैं। यहाँ देखिए, यहाँ लिखा है स्किप दिस सेटअप गाइड, ये स्किप दिस सेटअप गाइड, इस पर आप क्लिक कर दें। अगेन यहाँ ओके, फर्स्ट टाइम इंस्टॉल कर रहे हैं तो इस तरह का ऑप्शन आएगा, तो आप स्किप कर दें क्योंकि ये जो सेटअप है वो हम खुद करेंगे। अब यहाँ ये, ये जो जनरल सेटिंग लिखा है, जनरल सेटिंग पे क्लिक करें। अब क्लिक करने पर ये जो बहुत सारे ऐसे ऑप्शन आते हैं, यहाँ शुरुआत में यहाँ जनरल में प्रीव्यू मोड है इनेबल, पर वो हम नहीं करेंगे। अब पेज कैश जो है, पेज कैश, इसमें यहाँ जो इनेबल है वो इनेबल पे क्लिक कर दें, इनेबल पे क्लिक कर दें और यहाँ पेज कैश मेथड जो है वहाँ डिस्क एनहेंस जो लिखा है वही रहने दें और इतना करके यहाँ save setting and purge caches जो लिखा है इस पर क्लिक करें। पेज कैश मीन्स हम जब कोई यूज़र WordPress की साइट को जब ओपन करते हैं, कोई भी वेबसाइट जब विजिट करते हैं, तो जनरली ऐसा होता है कि WordPress जो Hosting के जो सर्वर है वहाँ के रिसोर्सेज डेटा को यूज़ करता है, पर पेज कैश ऑप्शन अगर हम इनेबल कर देते हैं तो ये जो ऑप्शन हम इनेबल करते हैं तो ये जो पेज है हमारी साइट पे, वो पेज का एक सेम पेज के जैसा सेम एक स्टेटिक कैश पेज बन जाता है, एक कॉपी किया हुआ कैश, कैश कॉपी हम कह कहेंगे, कैश कॉपी। तो जब यूज़र विजिटर साइट को विजिट करेगा तो WordPress जो सर्वर का जो रिसोर्सेज वगैरह है उसको यूज़ नहीं करेगा और यहाँ जो सिमिलर जो पेज क्रिएट किया है सेम जो, जिसको हम स्टेटिक कैश पेज कहते हैं या कैश कॉपी जो कहते हैं, वो पेज को डायरेक्ट ही विजिटर को बता देगा। तो इससे क्या होता है कि जो लोड टाइम होता है वो लोड टाइम डिक्रीज हो जाता है, साइट हमारी तुरंत ही ओपन हो जाती है। मैं यहाँ save setting and purge caches लिखा है उस पर क्लिक कर देता हूँ।
अब नेक्स्ट पेज कैश के बाद यहाँ मिनीफाई, मिनीफाई यहाँ इनेबल लिखा है, इस पर क्लिक करें। ये क्या है, देखिए यहाँ लिखा है कि मिनीफाई क्या करता है, reduce load time by decreasing the size and number of C S N, C S S and J S files. मतलब कि ये जो number of C S N, C S S and J S जो फाइल्स है उनकी साइज और नंबर को डिक्रीज करता है और ऐसे वो लोड टाइम रिड्यूस करता है। फिर देखिए लिखा है कि automatically remove unnecessary data from C S S, J S, feed page and post H T M L. तो ये फंक्शन मिनीफाई, ये जो ऑप्शन है वो काम करता है। तो इसके लिए इसको भी यहाँ हम इनेबल कर देते हैं। इनेबल करेंगे तो एक ऑप्शन ऐसा आता है यहाँ, ये एक थोड़ा रिस्क जैसा ऑप्शन है। कुछ होस्टिंग जो प्रोवाइडर है वो ये जो ऑप्शन है उसको सपोर्ट नहीं करते हैं। तो इसके लिए एक ये एक मैसेज आता है, हम यहाँ आई अंडरस्टैंड द रिस्क उस पर क्लिक कर देते हैं। Okay, I understand the risk. और यहाँ नीचे जो सेटिंग है, यहाँ ये ऑटो है, मिनीफाई कैश मेथड में डिस्क वगैरह जो नीचे लिखा है, इसको एज इट इज़ जो है ऐसा ही रहने दीजिए और यहाँ save setting and purge caches पे क्लिक कर दीजिए। कुछ होस्टिंग है वो सपोर्ट नहीं करती, तो अगर, अगर जो होस्टिंग है सपोर्ट ना करती हो और अगर हम यहाँ सेव सेटिंग करके ये अगर इनेबल करते हैं तो ऐसा भी शायद हो सकता है कि हमारी वेबसाइट जो है वो क्रैश हो जाए, पर वो प्रॉब्लम नहीं है। आप यहाँ आके अगर प्रॉब्लम होता है तो मिनीफाई में आके अगेन आप यहाँ इनेबल जो ऑप्शन है उसको यहाँ डिसेबल कर सकते हैं। तो जनरली मैं ए टू होस्टिंग यूज़ करता हूँ, मुझे ऐसा कभी प्रॉब्लम नहीं हुआ है। इसको save setting and purge caches पे मैं क्लिक कर देता हूँ, मिनीफाई जो ऑप्शन है वो भी इनेबल हो गया है। पेज कैशेस हो गया, मिनीफाई हो गया। अब आगे जाते हैं, देखिए यहाँ ओप कोड कैश, इसमें यहाँ हमको कुछ भी नहीं करना है। यहाँ डेटाबेस कैश जो लिखा है उसमें भी हमें इनेबल नहीं करना है। ये बहुत ही पावरफुल प्लगइन है, बहुत सारे टन्स ऑफ यहाँ ऑप्शन इसके अंदर है। तो ये मेक श्योर कि हम जो यूज़ मैं आपको बता रहा हूँ वही क्लिक करें, नहीं तो कुछ प्रॉब्लम भी हो सकता है। इसके लिए यहाँ जैसे कि ऑब्जेक्ट कैश है वो भी हम इनेबल नहीं करेंगे। ब्राउज़र कैश है वहाँ देखिए ये ऑलरेडी इनेबल किया हुआ है ही। ओके, ब्राउज़र कैश हमें इनेबल करना है। अगर यहाँ इनेबल नहीं है तो आप इनेबल पे क्लिक कर दे और यहाँ save setting and purge caches पे क्लिक कर दे।
ओके, थ्री हो गया है। यहाँ से हमने पेज कैश इनेबल कर दिया, मिनीफाई इनेबल किया। आगे यहाँ हमने ब्राउज़र जो कैश है उस पर उसको भी इनेबल कर दिया है। आगे देखिए ये है C D N. C D N एक कंटेंट डिलीवरी नेटवर्क है, वो अगर आप यूज़ करते हो तो यहाँ इनेबल कर सकते हैं, पर हम ये नहीं करेंगे क्योंकि ये एक पेड वर्जन होता है तो और भी कॉस्ट लग सकती है। पर अगर सी डी एन यूज़ करते हैं तो आप इनेबल कर सकते हो। और आगे देखिए यहाँ और नीचे ऑप्शन है, पर हमें कोई भी ऑप्शन पे अब कुछ भी करना नहीं है। देखिए यहाँ रिवर्स प्रॉक्सी जो लिखा है इस पर हमको कुछ नहीं करना है। यूज़र एक्सपीरियंस जो भी लिखा है कुछ भी नहीं करना है। यहाँ स्टेटिक्स, यहाँ और नीचे जाइए, यहाँ ये जो सेटिंग जो क्लिक टिक किए हैं जो है वैसे ही रहने दीजिए। यहाँ कुछ भी हमें करना नहीं है, बस हमें लास्ट में यहाँ save setting and purge caches जो लिखा है उस पर आप क्लिक कर दें। जो मैंने आपको तीन ऑप्शन बताए हैं वो तीन ऑप्शन आप इनेबल करें। इतना करने के बाद हमारा जो सेटअप है वो ये प्लगइन जो W W three total cache plugin है उसका सेटअप हो गया है। अब हम चेक करते हैं कि हमारी साइट का परफॉर्मेंस कैसा है। हमने पहले भी परफॉर्मेंस चेक किया था, आपको याद हो तो मैं यहाँ लिखता हूँ पिंग डॉम, ये ping dom speed test, ping dom speed test पे क्लिक करें और यही जो पहला ऑप्शन आता है उस पर आप क्लिक कर दें। और यहाँ जो यूआरएल है वहाँ जो आपकी साइट है वो साइट क्लिक करें। यहाँ लोकेशन पूछ रहा है, वहाँ हम ये जो एशिया वाला है वो लेते हैं। मेरा सिंगापुर में, इसके लिए एशिया लेता हूँ। अब मैं स्टार्ट टेस्ट जो है उस पर मैं क्लिक कर देता हूँ। पहले भी हमने देखा था, टेस्ट किया था। अब उसके बाद हमने स्मश प्लगइन इंस्टॉल किया और W3 total cache जो प्लगइन है वो दो प्लगइन हमने इंस्टॉल किए, क्योंकि इसकी मदद से हम हमारी साइट का जो परफॉर्मेंस है वो परफॉर्मेंस इम्प्रूव कर सकते हैं। अब रिज़ल्ट देखते हैं कि अब रिज़ल्ट क्या आया है। देखिए ये आपके सामने रिज़ल्ट है। देखिए परफॉर्मेंस ग्रेड ए ग्रेड हमारा आ गया है 92। पेज की साइज़ भी थोड़ी डिक्रीज़ हो गई है और लोड टाइम देखिए, पहले शायद हमारा कुछ पाँच साढ़े पाँच जैसा कुछ लोड टाइम था, अभी देखिए 3.95 सेकंड आ गया है। रिक्वेस्ट भी आप देखिए 38 है, पहले हमारी रिक्वेस्ट बहुत ज़्यादा थी, रिक्वेस्ट भी कम हो गई है। तो ये जो है ये W3 total cache और स्मश जो प्लगइन हमने यूज़ किया, इसकी वजह से हमारी साइट का जो परफॉर्मेंस है वो परफॉर्मेंस भी इम्प्रूव हो गया है। यहाँ और भी आप यहाँ देखिए देख सकते हैं, इसके जो टेस्ट जो रिपोर्ट है वो रिपोर्ट भी यहाँ बताते हैं, वो आप चेक कर सकते हैं और कुछ भी चेंज करना हो तो भी कर सकते हैं। तो ओके फ्रेंड्स, इस तरह से ये दो प्लगइन आप इंस्टॉल करो और जो साइट का परफॉर्मेंस है उसको इम्प्रूव कीजिए। Okay friends, bye bye.